Hello everyone, welcome back to my channel Smile Learning. आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं चैप्टर 4 जो कि Part 2 है। इसमें हम पढ़ने जा रहे हैं कुछ महापाषाणों के बारे में। इससे पहले हमने इस चैप्टर में पढ़ा था ऋग्वेद के बारे में। अगर आप मेरे नए इस चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ इसे लाइक, सब्सक्राइब और अपना नोटिफिकेशन ज़रूर ऑन कीजिए ताकि आपको मेरी अपडेट्स जो कि ये पता चलती रहे। मैं अपने इस वीडियो के ज़रिए सिर्फ आपको NCERT बुक जो कि है सीटेट की प्रेपरेशन करवा रही हूँ, ताकि जैसे मैंने अप, अपने टाइम फर्स्ट टाइम में क्लियर किया है NCERT को पढ़ने पढ़कर, उसी तरह आप भी जो ये आपको भी पता होना चाहिए कि NCERT कैसे पढ़नी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं खामोश परई कहानी महापाषाणों की। ये महापाषाण क्या होते थे? ये शिलाखंड महापाषाण, जिसे महा का मतलब था बड़ा और पाषाण का मतलब था पत्थर, से नाम से जाने जाते थे। ये पत्थर दफन करने की जगह पर लोगों द्वारा बड़े ही करीने से लगाए गए थे और महापाषाण कब्रें बनाने की प्रथा जो कि है लगभग 3000 साल पहले शुरू हुई। ये प्रथा कहाँ पर शुरू हुई? दक्षिण दक्षिण भारत, उत्तर पूर्वी भारत और कश्मीर में प्रचलित हुई। तो ये ये कुछ जो भी कुछ मैं अंडरलाइन करवा रही हूँ ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। आपको जस्ट इसे पढ़ना है और इसे नोट करना है। हो सके तो वीडियो से शॉर्ट स्क्रीन भी ले लीजिए और NCERT की बुक आपके पास होनी ज़रूर चाहिए। अगर नहीं है तो गूगल से डाउनलोड कर लीजिए, आपको वहाँ से इसकी पीडीएफ मिल जाएगी और इसी में से ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर दिया गया कुछ महापाषाण ज़मीन के ऊपर ही दिख जाते होते थे, तो ये भी इम्पोर्टेंट है। और कुछ महापाषाण जो कि ज़मीन के भीतर थे। आई थिंक मुझे लगता है कि जनवरी 2020 में ये क्वेश्चन आ चुका है एग्ज़ाम में। बाकी मैं आपको नेक्स्ट जब MCQ कराऊंगी तब दिखा दूंगी। तो इस तरह इसी में से स्टेटमेंट से ही क्वेश्चन एग्ज़ाम में से पूछता है, तो कुछ भी छोड़ नहीं सकते, ये ध्यान रखना आप। यहाँ पर आपने देखा है महापाषाण क्या है, ये इस पिक्चर में देख रहे हैं आप। कई बार पुरातत्ववादियों को गोलाकार सजाए हुए पत्थर मिलते थे और कई बार एक अकेला खड़ा हुआ ही पत्थर मिलता था। ये एक एकमात्र प्रमाण है कि ज़मीन के नीचे जो कि एक कब्र दर्शाता है। जैसे आपने देखा ही होगा कि फ़ॉरेन में जब डेड बॉडीज़ को दफनाया जाता है तो वहाँ पर एक पत्थर लगा दिया जाता है, उस पर उस पर्सन का नाम लिख दिया जाता है, तो पता चलता है कि यहाँ पर उसकी डेड बॉडी दफनाई गई। तो पुराने टाइम में भी ऐसा यूज़ हुआ था और उसे महापाषाण कहा जाता था। महापाषाणों के निर्माण के लिए लोगों ने कई तरह के काम करने पड़ते थे। हमने जो कार्य, ये वाला तो इम्पोर्टेंट नहीं है, उन्हें क्या काम करने पड़ते थे? गड्ढे खोदने पड़ते थे, शिलाखंडों को ढूंढ कर लाना पड़ता था, बड़े पत्थरों को तराशना पड़ता था और मरे हुए को दफनाना पड़ता था। तो ये कुछ काम थे।
ऊपर दिया गया है। इस तरह के महापाषाण को ताबूत या सिस्ट भी कहा गया है, तो ये इंपॉर्टेंट है, वहाँ क्लियर कई बार पूछ लिया जाता है कि सिस्ट क्या है। ये दिखाए गए सिस्ट एक पोर्ट होल है और बड़ा सुराख है जो शायद पत्थरों से बने हुए एक कमरे में जाने का एक रास्ता है, तो ये जो कि है इम्पॉर्टेंट है। इन सब कब्रों में कुछ समानताएं थे। मृतक के खास किस्म के मिट्टी के बर्तन के साथ दफनाया जाता था। इस जो भी आप महापाषाण के बारे पढ़ रहे हैं, एक एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है जो मैं अंडरलाइन कर रही हूँ, आप इसमें से कुछ नहीं छोड़ सकते। इन्हें क्या, ये मिट्टी के बर्तन होते थे, इसे क्या कहा जाता था? काले और लाल मिट्टी के बर्तन कहा जाता था, जिसे ब्लैक एंड रेड वेयर के नाम से जाना जाता था, जिनके साथ ही ये मिले लोहे के औजार और हथियार और घोड़ों के कंकाल और सामान तथा आदि पत्थर और सोने के गहने भी इनके साथ जो कि दफनाए हुए इन्हें मिले हैं। नेक्स्ट देखें, महापाषाण कब्रों में मिले लोहे के जो कि सामान है, ये आप पिक्चर देख सकते हैं। बाई और घोड़े के लिए सामान और नीचे बाई और कुल्हाड़ी, नीचे एक कटार जो कि है दी गई है। नेक्स्ट है लोगों की समानता और असमानता के बारे। पुरातत्ववादी ये मानते थे कंकाल के साथ पई हुई चीज़ें जो कि मरे व्यक्ति की होंगी, तो कभी-कभी एक कब्र की तुलना में दूसरी कब्र से ज़्यादा चीज़ें मिलती थी। तो यहाँ पर उन्होंने कहा है कि ब्रह्मगिरी, ब्रह्मगिरी में यहाँ एक व्यक्ति के कब्र में तैंतीस सोने के मनके और शंख पाए गए हैं और दूसरे कंकालों के पास सिर्फ कुछ मिट्टी के बर्तन ही पाए गए हैं। ये दफनाए गए लोगों की सामाजिक स्थिति से भिन्नता दर्शाता है कि कुछ लोग जो कि अमीर थे, कुछ गरीब थे, कुछ सरदार थे और कुछ अन्यायी थे। नेचुरली बात है, जो अमीर होंगे उनके पास सोने के सिक्के होंगे, तो जो गरीब होंगे उनके पास मिट्टी के बर्तन होंगे। तो ये इम्पोर्टेंट पॉइंट बनता है, कहाँ पर तैंतीस मनके वाले सोने के एक शंख से पाए जाने वाले व्यक्ति की कब्र कहाँ मिली, वो ब्रह्मगिरी है। तो ये इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट है, क्या कुछ कब्रगाहें खास परिवारों के लिए थी? कभी-कभी महापाषाणों में एक से अधिक कंकाल मिले। वह ये दर्शाते थे कि शायद एक ही परिवारों के लोगों को एक ही स्थान पर अलग-अलग समय पर दफनाया गया था। बाद में मरने वाले लोगों को पोर्ट हॉल के रास्ते में कब्रों से लेकर दफनाया जाता था। ऐसे स्थान पर गोलाकार लगाए गए पत्थर या चट्टान चरित का काम करते थे और जहां लोग आवश्यकता के अनुसार जो किया शवों को दफनाने और दोबारा आ सकते थे। नेक्स्ट है इनाम गाँव, ये भी इम्पोर्टेंट है। इनाम गाँव, यहाँ भीमा की सहायक नदी घोड़ के किनारे एक जगह है और जिस जगह पर छत्तीस सौ सताईस सौ पहले लोग रहा करते थे। ये व्यवसाय में गड्ढे में सीधा लटाकर लटा दिया जाता था और उनका सिर जो कि उत्तर की ओर होता था। और कई बार उन्हें घर के अंदर तो कई बार दफनाया जाता था। ऐसे बर्तन जिनमें से वह शायद खाना और पानी हो, दफनाए गए शव के पास रख दिए गए। तो ऐसे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, गड्ढे में सीधा लटकाया गया जिसका सिर उत्तर की ओर, वो कौन कहाँ पर है? ऑप्शन में दिया जा सकता है मेहरगढ़, इनाम गाँव, ब्रह्मगिरी, कोई और, महागढ़, ऐसे तरह चार ऑप्शन में से पूछा जा सकता है, तो आपको ये पता होना चाहिए। और यहाँ पर एक और क्या मिला, ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एक आदमी को पांच कमरों कमरों वाले मकान के आंगन में और चारों पैरों वाले मिट्टी के एक बड़े से संदूक में भी दफनाया गया। बस्ती के बीच में ये बसा। ये घर गांव में से सबसे घरों में से एक था और इस घर में एक अनाज गोदाम भी था और शव के पैर मुड़े हुए थे। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। नेक्स्ट है, क्या बताती है हमें कंकालों का ध्यान। छोटे आकार के आधार पर एक बच्चे के कंकाल को आसानी से पहचाना जा सकता है, लेकिन एक बच्चे और बच्ची की कंकाल के बीच में बड़ा कोई फ़र्क नहीं होता। कभी कभी लोग कंकाल के साथ मिले सामानों के आधार पर उसका अंदाज़ा लगा लेते थे भी अगर इसके पास गहने हैं तो मतलब ये महिला का होगा, अगर इस पास नहीं है तो मतलब ये पुरुष का होगा। बट ऐसी समझ के साथ समस्याएं बहुत आई। अक्सर पुरुष भी उस टाइम आभूषण पहनते थे, यानी कि गहने पहनते थे, तो ये पता लगाना बहुत मुश्किल था। कंकाल के लिंग से पहचान की जा सकती थी, ये सबसे अच्छा तरीका था। उनकी हड्डियों से पहचानी जा सकती थी, क्योंकि जो लेडीज़ है वो बर्थ देती है, इस करके हड्डियों से जो कि है उन उन से पता चल जाता था उनके लिंग से। आज से लगभग 2000 साल पहले, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आज से 2000 साल पहले एक चरक नामक का एक प्रसिद्ध वैद्य होता था, जिसने चिकित्सा शास्त्र पर चरक संहिता नाम की एक किताब लिखी। वह कहते थे कि मनुष्य के शरीर में 360 हड्डियां हैं। ये आधुनिक शरीर रचना विज्ञान 206 हड्डियों से काफ़ी ज़्यादा है। चरक ने अपनी गिनती में हो सकता है कि दांत और सभी तरह के जोड़ कटजोड़ जो कि है संख्या बढ़ा दी गई होगी। इसी तरह उसने ये सभी छोटे छोटे हड्डियों को जोड़कर जो कि 360 जो कि गिनती दी गई, वैसे तो 206 है। तो उस टाइम चरक नाम का एक वैद्य होता था। इनाम गांव के लोगों के काम धंधे क्या थे? वह क्या करते थे? वह गेहूं, जौ, चावल, दाल, बाजरा, मटर, तिल के बीज मिलते थे वहाँ पर, और कई जानवरों की हड्डियाँ भी मिली है। कई हड्डियों पर उनके काटने के निशान मिले हैं। इससे अंदाज़ा लगाते थे कि लोग वहाँ वहाँ शिकार कर कर भी कुछ खाते होंगे। गायें, बैल, भैंस और बकरी, भेड़, कुत्ता, घोड़ा आदि जो जानवर यहाँ पर मिले हैं। और ऐसे शख्स भी मिले हैं जैसे बेर, आंवला और जामुन, खजूर जैसे रसभरी एकत्र भी की जाती थी। नेक्स्ट ये इम्पोर्टेंट है, चीन।
चीन वाला ये इम्पोर्टेंट है। चीन में क्या मिला? लगभग पैंतीस सौ साल पहले हम यहाँ के लेखन कला में सबसे पुराने उदाहरण पाते हैं। यहाँ जानवरों की हड्डियों पर लिखा हुआ हुआ कुछ मिला। इन्हें भविष्य करने वाली हड्डियाँ कहा जाता था क्योंकि ये मानते थे कि भविष्य बताती हैं। राजा लोग जो कि लिपकारू, लिपकार कौन होते थे? जो हड्डियों पर लिखते थे, मोहरे बनाते थे। इन हड्डियों पर सवाल लिखवाते थे, क्या तुम युद्ध जीतोगे, क्या तुम्हारी इस साल फसल अच्छी होगी, इस तरह से। एक सेकेंड, एक सेकेंड। तो इस तरह से वो हड्डियों पर कुछ लिख कर आग में उससे डाल देते थे और जब उस पर हड्डियों पर कुछ दरारें पड़ जाती थी तो उससे भविष्यवाणी का पता लगाया जा सकता है। तो इससे राजा जो कि अपनी तकदीर के बारे में देखते थे लिखवा कर हड्डियों पर। ये राजा शहरों में महल बनाकर रहते थे और उनमें से उनके पास बहुत सारे बेशुमार दौलत इकट्ठी होती थी, जिसमें से वे बड़े बड़े नक्काशी और कांसे के बर्तन भी यहाँ पर मिले, लेकिन ये लोहे का इस्तेमाल करना जो कि है सीखे अभी इन्हें नहीं पता था। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट बनता है कि अब तक लोगों ने इस्तेमाल करना यहाँ पर नहीं सीखा था। लोहे के सामान ज़रूर मिले हैं पर यूज़ नहीं किया, वो हड़प्पा के टाइम पर यूज़ किया है। I hope आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी और नेक्स्ट वीडियो इस आ, हम इसके रिलेटेड एमसीक्यू करेंगे। तो thank you for watching my video.